मित्रों मैं आपका मित्र नाराय नहाचारी है रत्नवे जोतिस एक्सपर्ट चंडिगड से मित्रों मैं बात करूँगा आपको एक विसेश आने वाले जो की 78 दिनों तक रहने वाला महायोग जिसे कहा जाता है हंस महापुरुश योग और ये हंस महापुरुश योग किसी विसेश अस्थान पर बैठने से बनता है और कभी किसी-किसी ग्रोहों के योग के मिलने से बनता है दोस्तों ये 78 दिनों का जो शानदार पूरे ब्रह्मांड में सबसे पावर्फुल जो योग आ रहे है शनी गुरु और केतु महराज एक साथ यूति में आ रहे है इसलिए ये त्री कोणिया जो योग बन रहे है ये अपने आप में बहुत बड़ा योग बन रहे है स्काइब शानदार प्राट योग त्रया स्वार्ष ट्रय और क्राफ ये पेसरदफेए क्सीट केशड़ सबसे यह वाली 69 रात्त्री यानिकि पांच नवंबर की सुबह प्राताकाल से लेकर के और 23 जनवरी 2020 तक ये योग चलेगा और ये तीनों ग्रहें एक साथ एक यूती में रहेंगे जिससे सभी राशियों के उपर अलग अलग बुरा या अच्छा परभाव पड़ेगा वो कौन सी आठ भग्यशाली राशियां है जिनके उपर इन त्री ग्रहों का योग अच्छा बहुत अच्छा या बहुत लाबदायक बनता है वो आज मैं आपको बताऊंगा आप भी उन में से एक भग्यशाली इनसान हो सकते हैं दोस्तो सबसे पहले बात करूंगा मेश राशी की मेश राशी वाले व्यक्तियों का स्वामी ग्रह तो मंगल होता है लेकिन मेश राशी वालों को ये नोवे भाव में यानि भाग्य स्थान पे शनी, गुरु और केतू भाग्य स्थान क्या है? किस्मत का, विदेश यात्रा का, फॉरन ट्रेवल का, भगती का, रिलिजियस का, धर्म का तो यहां पर मेश राशी वाले विक्तियों कि यदि विदेश की यात्रा पेंडिंग है, फॉरन का कोई काम पेंडिंग रखा हुआ है, बहुत समय से विजा में प्रॉबलम आ रही है, बहुत समय में कोई मानसिक परशानिया चल रही है, रिलेटेर टू इंपोर्ट, एक्सप मेश राशी वालों को विसेश रूप से भाग्य स्थान पे किस्मत के ताले खोलता है, लक को खोलता है, भाग्य को खोलता है, बंद किस्मत जो सालों से सोई हुई है, इन तीन ग्रोहों के मिलने से मेश राशी वालों का भाग्य स्थान ओपन करेगा, इसके बाद हम आजयेंगे दूसरी भग्ज अलीरसी दोस्तों मितों मितों यह को जो Loo और शनी और केतू UK ड़नुराशी में तो यह को विल्के में सब्सक्रेवन में सब्सक्राइब तो ऑंद प्रमारी कम प्लाइंग को योग को और जो कोई ब्यापार से रिलेटेड जो काम प्लैनिंग जो आलस आ रहा था लेजिनस आ रहे थी वो इन 78 दिनों में आपके अंदर चुस्ति फुर्ति आने के योग बनेंगे मितुन राशिये वाले स्वामी बुद्ध होता है लेकिन यहां पर मितुन राशिये वालों की कुंडली में हांश महापुरूस का योग बनता है जो की अपने आप में विसेश योग है और पती पतनी के जो जगड़े हो रहे थे मितुन राशी वालों में पती पतनी के जो सम्मंद खराब हो रहे थे वो अच्छे डवलप उने की चांस बन रहे हैं यहां तक कि आप किसी से प्रेम करते हैं या आप लाव मेरिज करना चाहते हैं उसमें भी सफलता के चांस हैं मन मुटाव दूर होगा बहुत अच्छा समय है दोसों तीसरी भग्य शाली राशी की बात करूँगा सिंग राशी की सिंग राशी वालों को यानि कि पंचम भाव में सिंग कन्या तुला व्रिश्चिक धनो यारि पंचम भाव में लौ जिनका प्रेम टूट गया था यहां प सक्सस मिलने का चांसे जिनको सालों से संतान नहीं हो रही उन सिंग राशी वालों को इस 78 दिनों में गरब धारन के संतान उत्पती के संतान विसफलता के चांसे बनते हैं यह कोई आप मेडिकल ट्रीटमेंट करवा रहे थे बहुत समय से आपका काम पैंडिंग रखा हुआ थ तक अधान नहीं हो पा रही थी वह चीजह डायगोज हो जाएंगी यह Big बुद्धि का है ब्रेन का है लॉन्स का है एक प्रश्चिनल ना चाहते हैं यहां को प्रेपेश में आर अप मिलने की इच्छा रखते हैं तो यह इन ग्रीमिय यहां में आपका को प्र gratis में ना इक या आपका foreign travel या education या competition में आपको success के chances है दोस्तों मैं आगे बात करूँगा विसेश रूप से कन्या राशी वालों की भाग्यशाली कन्या राशी जिनके चोते भाव में ये त्री ग्रहों का जो योग है यानि की हंस योग जो है वो अपने आप में विसेश लाबदाएक है सम्मान माता दवावा खजाना लोटरी अनक्सपेक्टेड मनी और चोटी यात्राएं लगू यात्राएं दिर्क यात्राएं भी होती है सम्टाइम चोटी यात्राएं तो यहां पर बात करेंगे हम कन्या राशी वालों की विदेश यात्रा लोकल भ्रह्मन वर्ल्ड टूर क जो आपके सप्र Eck computer कोई उभा अच्छा थी आपकी या कोई रोइनोवेट करना चाथे तोड़के दोरा बनाना चाहते हैं या नया नाना चाहते हैं जो पेंडिंग काम थे। वो आपके success होने के chances हैं यहां मित्रो जो कन्या राशी वाले वेक्ति हैं इनके चोथे घर में आपको अगर कोई servant की need थी या कोई ऐसे सहायक assistant की need थी वो भी आप आपकी यहां पूरी होने के योग बनते हैं चोथा घर दोस्तों अपने माता का भी माता से समंद्ध भी अच्छे होते हैं माता की तरफ से आपको कोई बड़ा की मद्यारात्री में सुबह और 23 जनुवरी 2020 तक यह योग चलेगा 78 देज तक इसके बाद दोस्तों जो सबसे भाग्यशाली राशी है वो है व्रिश्चिक राशी वालों को दोस्तों धन भाव पे व्रिश्चिक से धनू second house धन भाव के उपर यह तीन ग्रहों का हंश राज योग बनता है हंश महापुरूश योग जो second house में बनेगा तो धनकी वृद्धी होगी और यहाँ पर केतु बहुत ज़्यादा लाब देता है क्योंकि यहाँ पर ग्रहों केतु उच्चके ओकर के लाब देंगे आपकी इज़त आपका मान सम्मान बढ़ेगा वृष्चिक राशी वालों को जब धन स्थान के ओपर जब तीन ग्रहों के यूती बनेगी तो आपका रुकावा जो धन है जो पैसा आपका रुकावा था ब्लॉक मनी थी उसके रिटरन आने के बहुत ज्यादा चांसे बनेगे दोस्तो अगली सबसे और सबसे लाश्ट जो सबसे भाग्यशाली राशी है वह फिर धनू राशी दोस्तो धनू राशी की मैं बात करूंगा दोस्तो धनू राशी में हंस महापुरुष योग बन रहा है अपने आप में जो की विसेसर धनू राशी वालों को यानि के लगन में यह आपकी चंद्र राशी है तो चंद्र राशी यानि लगन में आपका confidence बढ़ेगा इज़त बढ़ेगी सम्मान बढ़ेगा हो सकता है थोड़ी सी ego भी आप में आ जाए यहां पर आपको प्रभाव आपका इतना बढ़ जाएगा कि आपको बड़ी ख्याती या कोई वर्ड लेवल का या कोई किसी भी प्रकार का ख्याती चाते हैं फैम चाते हैं तो उसमें success के chances बहुत जादा हैं इसमें आपको रुकावा धन भी मान समान भी इज़त भी मिलेगी और आपका दबदबा बना रहेगा और कुल मिलाकर यह समय आपका बहुत अच्छा रहेगा पुराणी बीमारी से छुटकारा मिलने के योग बनते हैं बात करूंगा कुम्ब राशी वालों की कुम्ब राशी वाले व्यक्तियों को यहां पर ग्यार्मे भाव में लाबस्थान पे यहां धन भाव के स्वामी भी और लाबस्थान के स्वामी भी दोनों एक साथ यूति हैं केतु गुरू और शनी और इन तीनों का योग है वो अपने आप में शानदार योग है ये शांदार योग क्योंकि गुरू राहू और केतु जिसके साथ बैठते हैं उसका फल ले लेते हैं केतु जब गुरू और शनी के साथ बैठेंगे क्योंकि शनी के सहिक है शनी के सेना पती है राहु देव तो यहाँ पर जब केतु गुरु और शनी जब तीनों एक साथ हैं तो आपकी कुम्ब राशी वालों को जो बैंकिंग सेक्टर से बहुत फाइदा मिलना है बड़ा कोई लोन लेना चाहते हैं लोन का बेनिफिट मिलना है मान समान इज़त मिलनी है रिस्पेक्ट मिलनी है तरक को कोई unexpected money का लाब मिल सकता है और मान समान रिस्पेक्ट स्वास्त ऐसा बच्छा रहेगा creativity कुछ creative work भी आप कर सकते हैं या कोई बहुत creative ideas को movie film star कोई आप बड़े लेवल पर जाना चाहते हैं उसमें भी आपको सफलता मिल सकती है या कोई बड़ा business film industry related कुछ planning में है तो उसम अंत में बात करूँगा मीन राशी की जो कि सबसे भग्या शाली राशी है मीन राशी वालों को दोस्तों ये दस्वे घर में दस्वे घर आने की पिता से संबन्द अच्छे हो जाएंगे नोकरी चाहते हैं सरकारी नोकरी गौर्णमेंट जोब में अपलाई कर रहे हैं तो अगर आपकी जनम लगन कुर्णी में शनी और गुरू अगर नीच के नहीं होने चाहिए अगर नीच के होएंगे तो फल चेंज हो जाएगा अधरवाइस यदि शनी और रहू समान्य है या शनी और गुरू यदि समान्य है या उच्छ के है तो यह जो मैंने भाग्या शाल रहाट मिलेगा जीत मिलेगी स्वास्त्य अच्छा रहेगा और आपकी कोई नई partnership या सांजयदारी के भी chances बनते हैं यहां पर कोई नि कोई अच्छा ब्यापार शुरू होने के chances बनते हैं तो दोस्तो यह था दोचर के 3 ग्रोहों का योग यह जो सुबह यानि 2019 में और ये 23 जनवरी 2020 तक ये तीन ग्रहों का शांदार हंश महापुरुष योग बनेगा और ये अपने आप में विसेश होगा दोस्तों यदि आपको अच्छा लगा ये पूरा एपिसोड तो आप इसे आगे शेयर करें अपने दोस्तों को और हमारा जो चैनल है नारायन अस्ट्रो इंडिया और एस्ट्रो फ्रेंड नारायन नारायन दोनों चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए आप मुझे योट्यूब चैनल पे फेस्बुक पे इंस्टाग्राम पे जितने भी सोशल साइट्स यहाँ पर मुझे सर्च कर सकते हैं डौक्टर नारा लेना चाहते हैं, especially career advice यदि आप लेना चाहते हैं, तो आप दिये गए नंबरों पर आप संपरक करके, process को follow करके, procedure को follow करके, आप मुझसे बात कर सकते हैं, जो भी हमारी fees का procedure है, वो आपको follow करना होगा, तत पस्चात आप मुझसे संपरक कर सकते हैं, आग्या दीजिए, फिर एक नए विशे के साथ मिलते हैं, नमोना राइन मित्रो, नमोना राइन जी, नमोना राइन जी